Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICCA Arabian T20 LEAGU की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर अजमन हीरोज और HSBC के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पर C B F S T ten जो कि कल से शुरू हो जाएगा उसको कवर करेंगे। इसके साथ साथ वर्ल्ड कप हम लोग पूरा कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच रात को दस बजकर पैंतालीस मिनट पर ICC academy ground number two Dubai UAE में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये पिच बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, हालांकि शॉर्ट बाउंड्रीज है, रन्स यहाँ पर काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। रन्स की बात करूँ तो यहाँ पर कई बार 200-250 के पार भी रन्स गए। एवरेज मैंने यहाँ पर 150 के प्लस मेंशन किए, जैसे कि मैंने आपको बताया ना 200-250 तक भी आराम से स्कोर बन सकता है। चेजिंग में यहाँ पर ज़्यादातर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज है, तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले चेज करना पसंद कर सकती है। AJH की बात करते हैं, जो कि दो मैच के लिए दोनों की दोनों यहाँ पर जीत के आ रही है। ओपनिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर आदित्य सिंह ने ओपनिंग करवाया लास्ट मैच के अंदर अब्दुल शकूर के साथ। अब्दुल शकूर का पहले मैच के अंदर बैटिंग भी नहीं आया था, दूसरे मैच के अंदर इन्होंने ओपनिंग करवाया जहां पर इन्होंने 19 रन किए। आदित्य सिंह ने उनचालीस रन की, ओवरऑल इकतालीस मैच के अंदर करीब 26 के एवरेज से 985 रन है, 6 विकेट है। अब्दुल शकूर लास्ट मैच में 19 रन किए, लेकिन रिसेंटली इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, तो अभी के लिए इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की है। हालांकि याद रखिएगा कि इन्होंने इस लेवल के परफॉर्मेंस भी दिए हुए हैं और ये आ, मतलब बड़े लेवल तक खेले हुआ प्लेयर है, तो इनको रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी अदनान आरिफ की बात करूं तो यहाँ पर इन्होंने कुछ खास नहीं किया, लेकिन एक और टूर्नामेंट चल रही है यहाँ पर C B F S T twenty, वहाँ पर ये भाई साहब ने एक बड़ा परफॉर्मेंस दिया हुआ है, तो ध्यान में रखिएगा। आ, हो सकता है यहाँ पर 30-40 रन बना ले, तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन से कौनैन अब्बास को जरूर लेके जाना है। ये बिलोंग करते हैं अपन टीम आ, मतलब इंडिया से बिलोंग करते हैं, कहाँ से, तो कर्नाटक से। कर्नाटक से कर्नाटक से बिलोंग करते हैं। विकेट कीपर बल्लेबाज है, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच के अंदर 52 किए, इसके पहले पहली मैच के अंदर 17 किए थे।
पच्चीस, फिफ्टी टू, चौवालीस और साठ, पैंतीस जैसे स्कोर किए थे। तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर कौनैन अब्बास को ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा से अमजद खान, अमजद खान का भी दोनों मैच के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं, लेकिन इस बंदे के ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो, क्योंकि इनका ऐसा है ना कि चार पांच मैच के अंदर फेल रहेंगे, फिर एक मैच के अंदर ये ऐसे चलेंगे जैसे यहाँ पर कोई प्लेयर ना चलाओ। <laughs> तो इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करिएगा। बाकी कौशिक ने पहली मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी, लास्ट मैच के अंदर वो विकेट ले रहे। रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो, क्योंकि रेगुलर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी करवाएगा तो विकेट वगैरह निकाल सकता है। बाकी एसएम अच्छे फॉर्म में यहाँ पर C B F S T twenty के अंदर तो अच्छे फॉर्म में, यहाँ पर इनका इतना अच्छा फॉर्म नहीं है, तो इनके ऊपर भी रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। I think यहाँ पर स्मॉल लीग में आप लोग ट्राई कर सकते हैं। एसएम का रिसेंटली फॉर्म अच्छा है, भरोसा कर सकते हैं। उज्जैन अनीस को मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन यहाँ पर नौ पबरेजा इनको जरूर लेके जाना। देखो इनके ऊपर लगभग किसी की ज़्यादातर नज़र नहीं होगी, लेकिन ये रेगुलर यहाँ पर एक दो विकेट निकाल के तो देगा ही देगा, तो इनको लेके जाएगा। उस्मान मणि ने लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाली थी, लेकिन ये कंसिस्टेंट नहीं रहेंगे। देख सकते हैं आप लोग ऊपर आपको कुछ परफॉर्मेंस दिखेंगे, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं। बाकी ये एक काम करिएगा, यहाँ से मोहम्मद उस्मान मणि या तो जुहेब गुज्जर, इन दोनों में से किसी एक को ही आपको ट्राई करना है। तो यहाँ से हमारे लिए इंपॉर्टेंस बनते हैं, यहाँ से एक कौनैन अब्बास इंपॉर्टेंस बनते हैं। इसके अलावा अदर चॉइस की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको रहेगा, लेकिन चाहो तो यहाँ पर अब्दुल सुकूर या आदित्य सिंह दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। बाकी मैंने आपको अदनान आरिफ के बारे में बताया, इनका रिसेंटली एक मैच के अंदर परफॉर्मेंस अच्छा है। बाकी यहाँ से बात करें तो बॉलिंग सेक्शन से आप लोग एस एम मुत्यूर रब को लीजिएगा, ये अच्छा प्लेयर है, इनके ऊपर भरोसा करिएगा। इसके अलावा नौ पबरेजा को हमें लेके जाना है और इन दोनों में किसी एक को या फिर इन दोनों को लेके जाएंगे। हालांकि सामने वाली टीम इतनी कुछ खास नहीं, तो आप लोग इन दोनों को भी लेके जा सकते हो। हो सकता है आज दोनों यहाँ पर एक दो विकेट निकाल के दे दें। स्टार्टिंग में पबरेजा के साथ जोहेब गुज्जर, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी हुई नहीं लास्ट मैच के अंदर, तो इसके लिए डेथ ओवर्स की मेंशन नहीं किया मैंने। बाकी बेंच में से कोई प्लेयर ऐसे जो कि पहली मैच खेले थे, जिसमें कौन कौन था, तो सबसे पहले थे यहाँ पर आर्यन लाकरा, जिन्होंने पहली मैच जब खेली थी तब अड़तीस रन किए थे, पाँच विकेट निकाले थे। तो ये बंदा खेलता है तो सीधा हमारे लिए कप्तान या वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। इसके अलावा एक और प्लेयर खेला था, वो यहाँ पर आर्यन लाकरा है, जिन्होंने फिफ्टी वन रन किए थे, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेटलेस रहे थे। ये खेलता है, ये भी हमारे लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। इसके अलावा एक और प्लेयर खेला था यहाँ पर, दो प्लेयर खेले थे, एक यहाँ से फहद नवाज खेले थे जिन्होंने सत्रह रन किए थे, एक यहाँ से अंकुर संगवान खेले थे। तो ये चार प्लेयर जो खेले थे, इसमें से इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो हमारे लिए सागर कल्याण, आर्यन लाकरा और अंकुर संगवान, ये तीनों वेरी इंपॉर्टेंट पिक है, डेफिनेटली हमें लेके जाना है। इसके अलावा से बात करते हैं एचबीसी की, तो इन्होंने भी यहाँ से, तो यहाँ से दोनों ही मैच हार के आ रही है। मैंने यहाँ पर पिन लिख दिया था, लेकिन दोनों ही मैच हार के आ रही है। ओपनिंग में हैदर अली भट्ट और यहाँ पर साद अब्दुल अजीज ने ओपनिंग करवाया। अभी देखो हैदर अली भट्ट की बात करूँ तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से परफॉर्मेंस दे सकते हैं, वैसा इन्होंने अभी तक तो कुछ खास किया नहीं है, लेकिन इनसे आप लोग एक्सेप्टेशन रख सकते हैं। मैं तो यहाँ पर देखो ऊपर से सागर कल्याण और आर्यन लाकरा नहीं खेलते तो उस कंडीशन में सबसे बेहतर कप्तान की चॉइस मेरे लिए हैदर अली भट्ट रहेंगे, मैं इन्हीं को कप्तान करूंगा। बाकी इसके साथ आपको साद अब्दुल अजीज दिखेंगे जो कि लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग की है, लेकिन परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, ओवरऑल भी कुछ खास नहीं है, रिस्क ही रहेंगे।
इसके अलावा ऐसे सैयद तकी शाह जिन्होंने पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाली थी, ओवरऑल इकतीस मैच में पंद्रह विकेट है, ठीक ठाक है, ये भी रिस्की रहेंगे। यहाँ से तुआन शमसुद्दीन जो कि टीम के कप्तान है, अड़तीस मैच के अंदर करीब सत्ताईस के एवरेज से आठ सौ नवासी रन है, करीब करीब नौ सौ रन है, दस विकेट है, इनके ऊपर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। इसके अलावा ऐसे सीपी के मसूद दिखेंगे जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, इन्होंने लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई जहां पर विकेट ले रहे। ओवरऑल तेरह मैच के अंदर करीब पच्चीस के एवरेज से एक सौ चौबीस रन है, बारह विकेट है। इसके अलावा ऐसे शाहरुख हसन की बात करते हैं जो कि ओपनर बल्लेबाज है, इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो आप लोग। हालांकि लास्ट मैच के अंदर थोड़े से नीचे खेले, लेकिन कहीं ना कहीं आप लोग इनसे एक्सेप्टेशन रख सकते हैं। इकतालीस मैच के अंदर करीब चौवालीस के एवरेज से सोलह सौ उनतीस रन है, ग्यारह विकेट है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ राइट आर्म फास्ट गेंदबाज है। पहली मैच के अंदर एक विकेट निकाली भी थी इन्होंने। इसके अलावा से राजा अनवर ओके ओके जीएल में ट्राई करोगे। फहद मर्चेंट ओके ओके, हालांकि प्लेयर तगड़ा है यहाँ पर नो डाउट, 110 मैच के अंदर करीब 40 के एवरेज से 990 रन है, लेकिन काफ़ी नीचे खेल रहे हैं, आठवें नंबर पर खेल रहे हैं, तो इसके लिए रिस्क रहेगा इनको लेके जाने में। बाकी मोहम्मद साद जो कि टीम के कप्तान I think यहाँ पर तुआन शमसुद्दीन करवा रहे हैं। पहली मैच के अंदर यहाँ से साद इनके क्लब के कप्तान यहाँ पर मोहम्मद साद हुआ करते थे, लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर कप्तानशिप यहाँ पर तुआन शमसुद्दीन ने की थी। तो यहाँ से साद को जरूर ट्राई कर सकते हो आप लोग। ओवरऑल इनके बॉलिंग से आंकड़े काफ़ी ज़बरदस्त है और रेगुलर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी करेंगे। बाकी अक्सर ही ओके ओके रहेंगे, ये अस्करी है, सैयद अस्करी, ये ओके ओके रहेंगे। बाकी राजानी को जरूर लेके जाना है, इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं करना है हमें। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, पहली मैच के अंदर हमको वन साइडेड विनिंग भी करवाया था इन्होंने, दूसरी मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई जहाँ पर वो विकेट ले रहे हैं। स्टार्टिंग में मोहम्मद साद और सीपी के मसूद ने स्टार्ट करवाया था, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी हुई नहीं। आ, बाकी I think कौन करवा सकता है, देखो आपको बता देता हूँ कि डेथ ओवर्स में कौन आ सकता है। एक आएंगे यहाँ से मोहम्मद साद आएंगे और इसके साथ है यहाँ से हसन कई बार आ जाते हैं। हालांकि पहले लास्ट मैच के अंदर तो ओवर्स ही नहीं करवाती, लेकिन आगे डालेंगे तो यहाँ पर डेथ ओवर्स वगैरह में डाल सकते हैं। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह telegram channel पे दिए जाएंगे आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी डेमो टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं दोनों विकेट कीपर को लेना पसंद करूंगा, यहाँ पर अब्दुल शकूर और कौनैन अब्बास। बैटिंग सेक्शन से मैंने दो प्लेयर लिए, एक यहाँ पर आदित्य सिंह है, एक यहाँ से अदनान आरिफ है। देखो दोनों ही टीम की बात करूँ तो दोनों ही टीम के बैट्समैनों ने कुछ खास नहीं किया, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं यहाँ पर अदनान आरिफ से थोड़ी बहुत एक्सेप्टेशन है, तो इसके लिए मैंने इनको लिया है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहते तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर हैदर अली भट्ट है, इनके साथ यहाँ पर हर्षित कौशिक है और नौ पबरेजा है। इसके साथ यहाँ पर सैयद तकी शाह है और सीपी के मसूद, इन दोनों में किसी एक को आप लोग अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर मोहम्मद साद है, इनके साथ यहाँ पर जोहेब गुज्जर है, इनके साथ यहाँ पर एसएम मुतीउर रब है और मोहम्मद मनी, उस्मान मनी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। I think हमें रजानी को लेना है, तो रजानी को हम लोग लेंगे और किन की जगह पर लेंगे, आ, क्योंकि रजानी काफ़ी अच्छा प्लेयर है और इनको मैं ड्रॉप करना पसंद नहीं करूँगा, इनको हम लोग लेके जाएंगे। तो यहाँ से फिर किनके ऊपर रिस्क लेंगे? I think साद नहीं, आरिफ के ऊपर ही रिस्क लेंगे। बाकी ट्राई करिएगा, लेकिन राजानी अच्छा है, एक आधी विकेट निकाल के देगा आपको। और कैप्टन और वाइस कैप्टन मैं थोड़ा सा हटके जा रहा हूँ, मैंने आपको बताया ना वीडियो में, अगर सागर कल्याण और आर्यन लाकरा दोनों नहीं खेलते तो उस कंडीशन में मेरे कप्तान यहाँ पर हैदर अली भट्ट, वाइस कैप्टन मैंने जोएब गुज्जर को किया है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहते तो ऐसे नौ पबरेजा को भी कर सकते हैं। बाकी सागर कल्याण और आर्यन लाकरा दोनों अवेलेबल रहते तो ये दोनों मेरे लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की बेस्ट चॉइस रहेंगे। अभी के लिए यही टीम रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह हो सकते हैं। फाइनल टीम जो भी रहेगी वो टेलीग्राम में दी जाएगी आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।